CUET से होगा DSPMU में आडमिशन पास सदस से कमिटी बनी रिपोर्ट के आधार पर आगे की कारवाही 15 मार्च से नमांगन फॉर्म जमा होगा 21 से 31 माई तक होगा इंट्रेंस टेस्ट नेशनल टेस्टिक अजनसी ने CUET यूजी कोर्सों में आडमिशन के लिए रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया शुरू कर दी है 15 मार्च से CUET के लिए ऑनलाइन फॉर्म जमा कर सकते हैं CUET यूजी का आउज़न 21 से 31 माई के बीच में होगा राज़दानी राचे स्थिट डॉक्टर शामप्रसाद मुखाजी उनिवरसिटी और राची उनिवरसिटी में भी CUET में प्राप स्कोर से अडमिशन लिए जाएंगे इसके लिए DSPMU ने 5 सदस्य कमीटी गटित कर दी है कमीटी की रिपोर्ट के अधार पर आगे की कारिवाही शुरू की जाएगी कमीटी के सदस्य सची DSW डॉक्टर SM अबास हैं बतादे चले कि CUET से अडमिशन को लिएकर उच शिक्षा विवाग को दो बार विस्विद्यालियों को पत्र लिखा जा चुका है वही आपको बता दे कि एक दिन में तीन फेज में होगी परीक्षा CUET-UG में हिस्सा लेने वाले अभ्यार्ती तीन सेक्षन से जादा से जादा दस विसे भर सकते हैं देजभर में इस सहायता केंद्र भी खोलेगा UGC CUET-UG परीक्षा को लेकर विस्विद्याले अनुदान आयोग ने इस परीक्षा में शामिल होने वाले अभ्यार्तियों यानि कि स्टुडेंट्स की मदद के लिए आवेदन करने के लिए मार्ग दर्शन और जागरूपता के लिए देजभर में सहायता केंद्र खोलने की श निरने में अव्यार्तियों का बहुत जादा समुलियत होगा चलिए अब आपको बताते हैं कि CUET-UG की कितना है रजिस्ट्रेशन फीज CUET एक्जाम तीन सेक्षन में आयोजित होंगे इसमें लांगवेज, डोमेन और जनरल टेस्ट शामिल है वहीं फीज की बात करें तो तीनों विशयों को लेकर जनरल की फीज 750 रुपे हैं जबकि 7 विशयों के लिए 1500 और 8 विशय के लिए 1750 रुपे हैं CUET-UG में हिस्सा लेने वाले अव्यार्ती 3 सेक्षन से ज़्यादा से ज़्यादा 10 विशय ले सकते हैं तैसी खबरों के लिए बने रहें मेरे चैनल जर्नलिस पूर्वा के साथ धन्यवाद